जैसे जैसे गर्मी अपना विकराल रूप धारण कर रही है ना, वैसे वैसे हमारी समस्याएं भी बढ़ती जा रही हैं। अब इस विकराल गर्मी से हम अपने आप को बचाएं या पौधों को बचाएं, बहुत बड़ी समस्या। आप में से बहुत सारे भाई बहनों के रोज़ सवाल उठते हैं, फ़ोटोज़ शेयर होती हैं कि इन मरते हुए पौधों का क्या करें, कैसे बचाएं। नमस्कार, Wasty Besty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत। आज इसी प्रचंड गर्मी की समस्या के साथ यहाँ देखिए मेरा पौधा डमकेन। ऐसा नहीं है कि हम यूट्यूबर्स के पास कोई जादू होता है, जो मौसम जो इन्वायरमेंट आपके लिए है वही हमारे लिए भी है। बस अंतर इतना है कि आप किस एरिया में रहते हैं, किस प्रदेश में रहते हैं, आपके यहाँ कितनी गर्मी पड़ रही है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये दिल्ली से देख रहे हैं। प्रचंड गर्मी, पारा जब 55 के पार पहुंचने को होता है तो आप समझ सकते हैं कि हम इंसान भी झुलसने की कगार पे होते हैं और हमारे पौधे भी झुलसने की कगार पे होते हैं। कुछ भी नहीं कर सकते, बस अपनी एक भरसक कोशिश कर सकते हैं। अब इतने सारे पौधों के लिए हम एसी की हवा मुहैया करा सकें ऐसा भी मुमकिन नहीं है, ना तो मेरे लिए और ना आपके लिए। हाँ, इतनी प्रचंड गर्मी में जिसकी हम लोगों ने उम्मीद नहीं करी थी कि इतना पारा चढ़ेगा, तो इतना पारा चढ़ने के बाद कुछ पौधे तो निसंदेह दम ज़रूर तोड़ेंगे। पर आपको इतना विश्वास दिला सकती हूँ कि कुछ एक पौधे इतने हार्डी होते हैं कि अगर आपको लगेगा कि जल गए हैं, भुन गए हैं, उसके बावजूद भी आपका पौधा नहीं मरेगा। इधर थोड़ा सा मेरी अपनी घर गृहस्थी की थोड़ी सी समस्या है, बहुत ज़्यादा मैं ध्यान नहीं दे पाती हूँ। अगर एक दिन के लिए भी आप कहीं बाहर निकल गए तो आप ये समझिए कि पत्ते आपको शाम तक इस तरह से झुलसे नज़र आएंगे। ऐसे लगता है जैसे किसी ने माचिस की तीली लगा दी हो और इन पत्तों को जला दिया हो। पर फिर भी इन पौधों को आप मरा समझ के मत फेंकिएगा। आपसे यही गुजारिश करूँगी कि इन सारे पौधों के एक एक पत्ते भी जल जाएंगे ना, तो भी जब बारिश शुरू होगी, मौसम अच्छा होगा, तो ये सारे पौधे जीवित हो उठेंगे। तो आप ये मत घबराइएगा कि आपका पौधा मर गया। बस इतनी गर्मी में थोड़ा सा सहन शक्ति बना के रखनी है, थोड़ा सा प्रयास ज़्यादा करना है, पर घबराना नहीं है, आपका पौधा मरेगा नहीं। कुछ एक डेलिकेट पौधे हैं, कुछ सकलेंट्स हैं, वो निसंदेह दम तोड़ जाएंगे, पर बाकी जो अपने नॉर्मल हार्डी पौधे हैं वो आपके कभी दम नहीं तोड़ेंगे। यहाँ देखिए मनी प्लांट मेरा गमलों से बाहर निकल निकल के ना इस तरह शेड में हर साल फैल जाता है बहुत सारा, और जब किसी को ज़रूरत होती है तो यहीं से मैं काट काट के देती रहती हूँ। पर इस साल देखिए कितना बुरी तरह से झुलस गया है, जबकि इसके पहले पिछले 4 सालों में कभी इतना बुरी तरह से मेरा मनी प्लांट नहीं झुलसा था जितना इस बार झुलस गया। ये देखिए पत्ते पूरे जल गए हैं, जबकि शेड के ऊपर आप बहुत मोटी लेयर देख रहे होंगे अपने करंज के फूलों की।
यही मुझे पिछले चार सालों में फ़ायदा मिला कि इतनी मोटी परत बिछ जाती है करंज के फूलों की कि उससे क्या होता है कि शेड जो होता है वो उसकी गर्माहट इसके पत्तों तक नहीं उतनी महसूस होती, तो ये पत्ते मेरे इतनी बुरी तरह नहीं चले थे। पर इस साल भयंकर गर्मी के चलते देखिए मात्र दो तीन दिन में इन पत्तों की क्या हालत हुई है। अब मुझे लग रहा है ये पूरी तौर पे जल जाए, इससे अच्छा है ना कि जो नीचे पड़ा है शेड में ये मुझे ऊपर खींच के रखना पड़ेगा जिससे कि ये मैं बचा सकूँ। ये देखिए, है ना, चूँकि उधर जहाँ से ग्रीन नेट लगा है उस साइड के गमले से बाहर निकल निकल के आए, तो उस साइड से मैं इसको पकड़ के खींचूंगी जिससे कि सारा ऊपर आ जाए और फिर उसके बाद अंदर थोड़ी सी ठंडक मिलेगी, अंदर इसको बार बार पानी भी मिल सकता है, तो ये मनी प्लांट अपना हरा भरा रहेगा। तो ये सब दिखाने का मेरा मतलब यही था कि आप भी परिस्थितियों का डट कर सामना करिए, घबराइए नहीं, जो भी है जितना भी है उसी को बचाने की अपनी भरसक कोशिश करिए और भगवान से प्रार्थना <laughs> करिए कि जल्दी से इंद्र देवता मेहरबान हो, जल्दी से बारिश हो और अपने झुलसे पौधों को थोड़ी राहत मिल सके और खूब सारी हरियाली फिर से दोबारा से हो सके। इसी उम्मीद के साथ फिर से मिलूंगी किसी अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।